हेलो माय यूट्यूब फैमिली, जय माता दी। आप सभी को मेरे चैनल की तरफ से रामनवमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। जय श्री राम। तो सुबह के बज चुके साढ़े छः और आज मैं नहा धो के और झाड़ू पोछा करके फिर साड़ी पहन ली हूँ। और कोई फेस्टिवल, कोई तीज त्यौहार रहता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है साड़ी पहन के आ, काम करने में अच्छा लगता है। साड़ी भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो आज मैंने ये साड़ी पहन लिया, फिर आ गई हूँ किचन में और अभी पूजा नहीं किया है, नहा धो लिया है, सारा काम हो गया है। क्योंकि रामनवमी के दिन आ, मैं पहले आ, माता रानी के लिए, श्री राम भगवान के लिए यहाँ पे हलवा पूड़ी बनाती हूँ, फिर मंदिर में प्रसाद सब कुछ लेके साथ में तब मैं पूजा करती हूँ। तो यहाँ पे फटाफट मैंने आटा गूँथ लिया है। रात में ही सब कुछ एकदम क्लीन करके सोई थी, गैस साफ़ किया था, किचन साफ़ किया था और बर्तन भी सारे साफ़ करके सोई थी। फिर सुबह उठ के झाड़ू पोछा करने के बाद फटाफट मैं मंदिर का जो पूजा करने के लिए चीज़ें थी वो सेट करने लगी। तो यहाँ पे आटा गूँथ गया था और देसी घी जो कि मैं दूध लेती हूँ भैंस का, तो घर पे ही बना के एकदम शुद्ध प्योर देसी घी का ही आ, माता रानी को श्री राम नवमी पे हलवा पूड़ी चढ़ाती हूँ। तो यहाँ पे छोटा छोटा पूड़ी, क्योंकि मेरा मंदिर छोटा है तो पूड़ियाँ भी बहुत छोटी छोटी सी ही प्रसाद में बनाती हूँ। तो छोटी छोटी सी यहाँ पे पूड़ी जो है छोटी छोटी सी तल ले रही हूँ और साथ में बनाऊँगी आटे का हलवा। आज के दिन आ, मैं आटे का हलवा ही बनाती हूँ। सूजी का हलवा भी काफ़ी लोग बनाते हैं, पर मुझे आटे का हलवा ज़्यादा पसंद है और आटे का हलवा ही शुद्ध प्रसाद होता है। पहले आटे को ही भूज के कथा वगैरह में पूजा होता तो उसमें प्रसाद बांटा जाता था, पर अभी थोड़ा सा लोग मतलब सूजी का या फिर रामदाना जो होता है उसका प्रसाद बांटना शुरू कर दिए। पर अगर मानिए तो असली भोग जो होता है वो आटे का ही होता है। तो इसीलिए आज के दिन मैं आटे का ही हलवा बना के और भोग लगाती हूँ। तो यहाँ पे फटाफट जो है हमारा पूड़ियाँ और तल लिया, सिर्फ पूजा जितना चाहिए था प्रसाद के लिए उतना ही तली हूँ, बाकी का सबका जो है बाद में मैं बनाऊँगी। तो यहाँ पे आटे का आ, पहले उसी में पूड़ी तलने के बाद जो घी बचा, ज़्यादा घी था थोड़ा सा निकाल लिया, फिर उसी में आटे को बहुत ही अच्छे से भून लूँगी, थोड़ा सा जब ब्राउन हो जाएगा फिर उसमें हाँ जितना आटा था उतना ही चीनी डाल दूँगी, फिर पानी डाल दूँगी। उसमें ड्राई फ्रूट वगैरह मैं नहीं डालती हूँ, ऐसे ही शुद्ध देसी घी में बना हुआ आटे का हलवा और घी थोड़ा ज़्यादा डालती हूँ तो इतना ज़्यादा अच्छा होता है कि आज का दिन का जो हलवा होता है हस्बैंड और लड्डू भी प्रसाद के नाम पे कुछ ज़्यादा ही खाना पसंद कर, इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ही बना देती हूँ। फिर यहाँ पे मैं प्रसाद सेट कर ली हूँ और मेरा देख लीजिए प्रसाद मंदिर के लिए सेट हो गया और आ गई हूँ अपने मंदिर में पूजा करने के लिए माता रानी का और श्री राम भगवान का। तो श्री राम भगवान का भी स्थापना मैंने जब राम जन्मभूमि हुआ था तभी मैंने आ, कर लिया है अपने मंदिर में। पहले भगवान जी का नहीं था, बस मन में ही भगवान का नाम लेते थे, राम राम सीता राम पर अभी भगवान जी का भी मंदिर में मैंने स्थापना किया है उसी दिन से। तो यहाँ पे माता रानी का और सभी देवी देवताओं का मैं भोग लगा दी हूँ। कुछ फ्रूट्स भी हैं और हलवा पूड़ी भी है। तो यहाँ पे अच्छे से पूजा आज जो है कर ले रही हूँ। और हस्बैंड और लड्डू अभी सोए हुए हैं क्योंकि आज लड्डू का तो छुट्टी है, हस्बैंड का तो ऑफिस है, पर वो लोग सोए हैं। और मैं यहाँ पे अपना सारा काम जो है एकदम से फटाफट चमका के और माता रानी का बहुत ही अच्छे मन से और काफ़ी लेट तक मैंने यहाँ पे पूजा किया और धूप बत्ती किया, आरती किया और मैंने यहाँ पे मंत्र भी दुर्गा चालीसा का पाठ किया, मंत्र गाया। अब मुझे याद है, मुझे बानी याद है, हस्बैंड कभी कभी चिढ़ाते हैं कि तुम्हें नहीं याद है क्योंकि अक्सर मैं गाती हूँ तेज़ तेज़ से तो वो सुनते हैं। तो मैंने आज पाठ किया और मेरा पूजा अच्छे से पूरा हो गया है। तो पूजा में जो हलवा पूड़ी लगाया है भोग, वो थोड़ी देर बाद उसमें से थोड़ा थोड़ा सा हस्बैंड और लड्डू को देंगे और बाकी का यहाँ पे नाश्ता सेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे फ्रूट है क्योंकि लड्डू का स्कूल नहीं है और हस्बैंड अभी थोड़े जल्दी जाएंगे, आज मार्केट उनका आ, खुला है। तो जैसे तीज त्यौहार रहता है तो उनका जल्दी ऑफिस खुल जाता है, तो इसीलिए जल्दी जल्दी यहाँ पे फ्रूट का आज हम लोग नाश्ता करने वाले हैं। तो लाए थे, मैंगो था और ऑरेंज था, ग्रेप्स था, बनाना था, कच्चा नारियल था जो कि पूजा के लिए लाए थे। और मंदिर भी गई थी पर मैं मंदिर का जो है वीडियो नहीं शूट कर पाई थी। और वहाँ पे दो मंदिर में अलग अलग दो नारियल मैंने चढ़ाया हुआ था। तो नारियल जो है हमारे यहाँ सबको प्रसाद में बहुत ही ज़्यादा पसंद है, लड्डू को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इसलिए नारियल थोड़ा सा वहाँ मंदिर में छोड़ के बाकी का नारियल प्रसाद में ले आती हूँ। तो यहाँ पे नारियल भी प्रसाद में सबके लिए निकाल दे रही हूँ। और आज है रामनवमी, श्री राम भगवान का जन्मदिन। तो पहली बार जन्मदिन उनके मंदिर में मनाया जा रहा है, टीवी में दिखा रहा है, बहुत ही अच्छा हो रहा है प्रोग्राम, बहुत ही अच्छा लग रहा था। आज फर्स्ट बार श्री राम भगवान का बहुत ही अच्छे से अयोध्या में श्री राम मंदिर में दिखा रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और हम लोग कई बार रामनवमी पे अयोध्या में देखे हैं, बहुत ही अच्छा लगता है रामनवमी का जो प्रोग्राम अयोध्या में होता है। उसके बाद फिर लड्डू को नहला दिया और यहाँ पे हमारा जो है फ्रूट का नाश्ता आज सेट हो चुका है। तो लड्डू को भी नहला दिए हैं और वो भी पूजा करके टीका लगा के यहाँ पे आके बैठ गए थे। तो हमारा जो नाश्ता है सेट हो गया है, देख लीजिए लड्डू भी नाश्ता अपना करना शुरू कर दें। पर हस्बैंड भी पूजा कर रहे थे। पूजा करने के बाद वो चंदन लगा रहे थे। अभी वो ऑफिस के लिए कपड़े भी नहीं पहने थे, वो ऐसे ही बनियान पहन के पहले वो पूजा कर लेते हैं, उसके बाद फिर कपड़े पहन के नाश्ता करके वो सीधा निकल जाते हैं ऑफिस। तो वही उन्हीं से हम लोग हंसी मजाक कर रहे थे, वो वहाँ से बोल रहे थे, हम यहाँ से बोल रहे थे, यहाँ बहुत तेज़ तेज़ से मुझे हँसी भी आ रही थी कि आ, मैं आपको वीडियो में ले लूँ। वो थोड़ा शर्माते हैं कि बनियान में मुझे मत लिया करो, पर मैं आप लोग को दिखाने के लिए इनको देखिए टीका कैसे लगा रहे हैं। और टीका लगाने के बाद देखिए मुझे भी टीका लगा रहे थे, लेकिन थोड़ा टेढ़ा टीका हो गया था। और फिर उसके बाद नाश्ता हुआ हम लोगों का और वो चले गए ऑफिस। फिर यहाँ पे मायके से आई थी तो मेरे दो तीन सूट थे जो कि नए हैं, मशीन में डालने लायक नहीं थे, बस इजी से धुल के और ऐसे ही हल्के से आ, पानी में खंगाल के ही रखने के लिए था। तो इधर उधर पड़े हुए थे तो मैंने सोचा पहले इन्हें खंगाल के निकाल देती हूँ, नहीं तो मशीन में डालना नहीं और काफ़ी दिन इधर उधर पड़े रहने से गंदा ही होता है। तो मैं ड्राई नहीं की हूँ, वैसे ही धुल के खंगाल के रख दूँ दूँगी। फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद पानी निचुड़ जाएगा तो अंदर ही फ़ैन के नीचे डाल दूँगी तो सूख जाएगा। तो अभी मैं फिर से किचन में आ गई हूँ और हस्बैंड रात में सब्ज़ी जब ले रहे थे तो बोल रहे थे पनीर लाए, तो पनीर अक्सर लड्डू के टिफ़िन में पनीर भुर्जी या फिर पनीर की सब्ज़ी, पनीर पराठा बनाने के लिए अक्सर पनीर आता है, तो उतना पनीर आ, मन नहीं करता है खाने का। तो कोई तीज त्यौहार में मन करता है बहुत ही कुछ स्पाइसी सी सब्ज़ी बनाने के लिए, उसके लिए आ, सबसे सही लगता है मुझे कटहल के सीज़न में कटहल। तो कटहल अचारी कटहल बहुत ही अच्छा मुझे मेरे हस्बैंड दोनों लोग को लगता है। अचारी कटहल जो होता है एकदम अचार अचार जैसे बनता है कटहल का, बहुत ही तीखा स्पाइसी बनता है। और वैसे ही बनाती हूँ तो उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद था, तो उन्होंने बोला अचारी कटहल बनाना और साथ में पतली वाली पूड़ी बनाना। तो अचारी कटहल बनाने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा प्याज काटना रहता है और कटहल में पानी बिल्कुल नहीं डालना और गरम मसाला रहता है कुछ, मतलब लहसुन और मिर्चा अदरक ये सब थोड़े से दरदरे करके डालने रहते हैं। बहुत ही अच्छा खुशबू के साथ अचारी कटहल जो है बनके तैयार होते हैं। पर इसमें लड्डू के लिए आलू डालूँगी क्योंकि आलू उनको ज़्यादा पसंद है हर एक सब्ज़ी में, तो एक आलू मैं डाल दूँगी उनके लिए लास्ट में। तो यहाँ पे मेरा प्याज जो है कट गया था, छिलका उठा के निकाल ली और कटहल जो है काटना बाकी, कटहल लास्ट में काटती हूँ क्योंकि इसमें बहुत सारे चिपकता है, लासा इसमें रहता है। तो मैं चक्कू से काटने की कोशिश कर रही थी पर एक कटहल जो है आ, नहीं कट रहे थे मुझसे। तो मैं फिर ट्राई तो की थोड़ा देर तक, फिर नहीं कटा। जब जैसे तो ऐसे बीच से कट गया, लेकिन छिलका उतारने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग रहा था। तो मैं नीचे बैठ के आ, जो पहसुल होता है जो लोहे का बना रहता है उससे बैठ के नीचे बैठ के आराम से आ, कटहल को मैंने अच्छे से काट लिया है। फिर चक्कू से काटने में थोड़ा सा रिस्क भी रहता है, इधर उधर थोड़ा सा फिसला तो उंगलियाँ अक्सर कट जाती हैं। तो मैं कटहल काट दूँ। फिर यहाँ पे देखिए और सब्ज़ी बना रही हूँ और थोड़ा सा लहसुन मिर्चा और अदरक गरम मसाला थोड़ा सा मैं इसमें एक बार चक्कर चला दी थी मिक्सर में, तो थोड़ा सा दरदरा हो गया था। फिर यहाँ पे सब्ज़ी बनाने के लिए मैं अभी तैयारी कर रही हूँ। तो अभी मैंने चाय नहीं पिया था क्योंकि आजकल चाय हमारे यहाँ बहुत कम बनता है, जल्दी बनता नहीं, हस्बैंड भी कम पी रहे हैं आजकल चाय, हम भी कम पी रहे हैं क्योंकि मेरी दवाइयाँ सर्वाइकल का चल रही है, तो डॉक्टर ने मुझे चाय मना कर दिया। तो हस्बैंड मेरे साथ साथ और ख़ुद भी चाय अब कम पीते हैं कि जब मैं नहीं पीऊँगा तो तुम भी कम पियोगी। लेकिन अभी बज गया था दिन के और साढ़े ग्यारह, मेरा मन कर रहा था थोड़ा सा चाय पीने का, तो साथ में खाना बनाते बनाते मैं चाय यहाँ पे थोड़ा सा रख दी थी अपने लिए।
क्योंकि चाय के बिना एकदम ऐसा लगता है कि थोड़ी देर जैसे जैसे दिन बीतता है वैसे वैसे लगता है सर भारी हो जाएगा। फिर रिफाइंड ऑयल मैं डब्बे में भर रही थी पूड़ियाँ तलने के लिए। पूड़ियाँ हम लोग को रिफाइंड ऑयल वाला ही ज़्यादा पसंद है। और इधर मेरा जो कटहल का सब्ज़ी आप लोग को दिखाते हैं और बहुत ही ज़्यादा खुशबू के साथ महक रहा है, बहुत ही ज़्यादा तैयार होने वाला है, बहुत ही स्पाइसी। और थोड़ा सा मैंने इसमें दो तीन चम्मच के लगभग पानी डाल दिया जिससे और नीचे ये लगे ना, नहीं तो लग जाता है, जल जाता है। तो एक तरफ़ सीटी देगा कटहल और चावल मेरा बन रहा है। और इधर मैं पूड़ियाँ गर्मा गर्म तल रही हूँ, हस्बैंड मेरे आने ही वाले हैं। तो फ्रेंड्स मेरा आ, ये वीडियो मैं इतना ही शूट की थी। तो आज का मेरा ये रामनवमी का ब्लॉग बस इतना ही। आप लोग को मेरा आज का ये ब्लॉग अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय।